मारपीट के मामले में केस सही बनाने के नाम पर दीवान जी ने वसूले बीस हजार रुपए। shivpuri जिले के करेरा थाने में पदस्थ एक प्रधान आरक्षक पर एक अधेड़ उम्र के शख्स ने केस सही बनाने के नाम पर बीस हजार रुपए वसूल करने का आरोप लगाया है। पीड़ित ने इसकी शिकायत रविवार को पुलिस अधीक्षक कार्यालय पहुंचकर दर्ज कराना चाहा, लेकिन छुट्टी होने से पीड़ित को पुलिस अधीक्षक कार्यालय से भी मायूस होकर वापस लौटना पड़ा। जानकारी के अनुसार रामकृष्ण लोधी उम्र 55 वर्ष निवासी प्राणपुरा ने बताया कि विगत दिवस 22 दिसंबर 2023 को उसका पड़ोसी सचेंद्र लोधी से झगड़ा हो गया था, जिसकी रिपोर्ट उसने करेरा थाने में दर्ज कराई थी। उसी समय मौके पर दूसरा पक्ष भी पहुंच गया था। तभी बीट पर तैनात दीवान जी ने उसे दूसरे पक्ष के खिलाफ केस सही बनाने के नाम पर बीस हजार वसूल लिए। जब दूसरे दिन उसने देखा तो पुलिस ने दूसरे पक्ष पर साधारण मारपीट की धाराओं में केस दर्ज किया। पीड़ित ने दूसरे पक्ष को बिना वजह गाली गलौज कर झगड़ा करने और पुलिस पर सुनवाई नहीं करने का आरोप लगाया है।
कुटीला मर्सी।
अच्छा क्या मामला हो गया है?
साहब दारू पी के रोज़ गालियाँ देता है सचिन।
कौन देता है? ये कहाँ रहता है?
हमने द्वारे के सामने रहता है
कब लड़ाई हुई थी?
परसों।
परसों।
हाँ।
फिर इसकी शिकायत आपने थाने में की?
था, थाने में की वो वो भी पार्टी आ गई हम भी पहुँच गए एक साथ।
क्या बोला थाने वाला? फिर?
फिर उनने बोले दम चक्की बारी बोले जल्दी दो रुपये जल्दी दो तुम्हारी हम किस सही बना देंगे किस सही बना देंगे। जब उसने हमने केस देखा कल तो उसमें कुछ नहीं है तेईस धारा है और बोले हम जो करेंगे वो करेंगे तुम्हारा केस तो उनसे आगे कर देंगे।
अच्छा। कितने रुपए लिए?
बीस हज़ार करेगा।
कौन से थाने पे? बीस हज़ार रुपये लिए?
हाँ।
किसने लिए?
किसने लिए?
नाम बताओ।
साहब जो हमारे हल्का का दीमान है उसी ने अब उसका साहब नाम उसका अपन नहीं जानते हैं।
क्या नाम है उसका?
तो पैसे कहाँ दिए? थाने में दिए आपने पैसे?
थाने में।
क्या कोई सबूत है आपके पास पैसे देते हुए का?
नहीं सबूत तो नहीं है साहब।
नहीं मतलब नगद दिए हैं फ़ोन पे करें क्या है?
नगद दिए है साहब। नहीं नगद दिए साहब।
नगद दिए हैं।
तो उनने फ़ोन पे भी बात करी थी आपसे?
उनने फ़ोन पे फ़ोन पे नहीं करी साहब।
हाँ पैसे वालों ने जिन्हें पैसे तो फिर?